शिवसेना प्रमुक उद्धव ठाकरे मुख्यमंत्री तो बन गए लेकिन उनकी पार्टी की मुसीबतें कम होने की बजाए बढ़ती जा रही है। इसकी मनजूरी दे दी है और इसे जल्द ही लोकसभा में पेश किया जाएगा। मोदी सरकार के इस फैसले के कारण शिवसेना की परिशानी पढ़ गई है। महराश्र में कॉंग्रिस और NCP के सहयोग से सरकार चला रहे उद्धव ठाकरे इस विध्यक का विरूद कर रही है। कॉंग्रिस ने पहले ही कह दिया है कि पार्टी इस विध्यक का विरूद करेगी। अब शिवसेना प्रमुख के सामने अपने ही सांसदों को समझा पाने की समस्या खड़ी हो गई है। हिंदु तो विचारधारा वाली शिवसेना के कई सांसद इस विध्यक के समर्थन में हैं क्योंकि इस विध्यक के पास होने के बाद पाकिस्तान, बंगला देश और अफगानिस्तान जैसे देशों से भाग कर आए हिंदूों को भारत की नागरिकता मिल जाएगी। इसके कारण शिवसेना के सांसद संसद में इसका विरूद करना नहीं चाहते। दूसरी और कॉंग्रेस को खुश करने के लिए उद्धव ठाकरे इस विध्यक का विरूद करने का मन बना रहे हैं। इसके कारण शिवसेना के सांसद दो गुटों में बट गए हैं। एक गुट तो उद्धव के साथ खड़ा होकर अपनी वफादारी दिखाना चाहता है। तो दूसरे गुट में वैसे सांसद हैं जिनका मानना है कि शिवसेना को अपनी विचार धारा के खिलाफ जाना नही चाहिए। शिवसेना भी शामिल थी। भाजपार शिवसेना की सरकार ने 9 सितंबर 2019 को ट्रस्ट की जमीन खरीद के रजिस्ट्रेशन के दौरान स्टांप ड्यूटी अदा करने से राहत दी थी। रिसर्च फौर रिसर्जेंस संघ से जुड़ा हुआ एक ट्रस्ट है जिसने चिपी के साथ सहीँ करके सरकार बनाई तो उन्हीं पिछली सरकार का ये फैसला घलत लगने लगा कि मंतरी उद्व ठाकरे के नेतरतों में हुई मंतरी मंडल की बैठक में स्टांप ड्यूटी माफ करने के इस फैसले को रदिकर दिया गया हालांकि कैबिनेट के इस फैसले के लिए सरकार के ऊपर पढ़ने वाले वित्तिय बोज का बहाना बनाया जा रहा है लेकिन बास्तविक कारण तो कुछ और ही है जानकारी के मताबिक इस जमीन की खरीद पर करीब डिर्ड करोड रुपय की स्टांप ड्यूटी लगने वाली है किसी भी सरकार के लिए डिर्ड करोड रुपया कोई बड़ी रकम नहीं होती है लेकिन उद्धर ठाकरे की सरकार को इतनी रकम से परिशानी हो रही है बास्ताओं में रकम से ज़्यादा बड़ा मामला एजंडे का है कॉंग्रिस और संग के भी 36 का आंकड़ा है कॉंग्रिस किसी भी तरह से संग को कमजोर करने की कोशिश में लगी रहती है कॉंग्रिस को जहां भी मुका मिलता है वे संग के खिलाफ अपने अपियान में लग जाते हैं और कॉंग्रिस अपने इसी एजिंडे को अब महराश्च में भी लागू करना चाह रही है उधव ठाकरी को सीम बनना सबसे ज्यादा शरत पवार के लिए फायदे का सौदा साबित हो रहा है शरत पवार ही नहीं उनका पूरा परिवार मज़े लोट रहा है 35,000 करोड के विदर्ब सिचाई घुटाले में फसे अजीत पवार के भी मज़े हो गए उधव ने कमान थमालते ही अजीत पवार को सिचाई घुटाले से आजाद करवा दिया इस मामले की जाच कर रही ACB ने बॉम्बे हाई कोट से कहा कि अजीत पवार बेदाग है उन्होंने कोई घुटाला ही नहीं किया था ACB की क्लीन चिट मिलने के बाद अजीत पवार के डिप्टी सीएम बनने का रास्ता खुल गया है फटनवीस के साथ जाकर डिप्टी सीएम बनने के बाद कॉंग्रेस ने इस बात पर सवाल उठाय था के हजारों करोड के घुटाले के आरूपी अजीत पवार को डिप्टी सीएम कैसे बनाया गया तब तक अजीत पवार को किसी तरह की क्लीन चिट नहीं मिली थी लेकिन अब इस सवाल पर कॉंग्रेस की बोलती बंद है वजह ये कि उद्धव ने सारा खेल ही बदल दिया अब अजीत पवार अचानक रातो रात इमानदार हो गए इतने इमानदार के उनका नाम लेकर उद्धव ठाकरे, शरद पवार और सुनिया गांधी इमानदारी की कसमे खा सकते हैं हाई कोट में 27 नवंबर को हलफ नामा पेश किया गया था अदालत ने इस मामले में एसीबी को पूर्व जलसन साधन मंतरी अजीत पवार की भूमिका पर अपना पक्ष रखने को कहा था अजीत पवार विधर्ब से चाई विकास निगम के अध्यक्ष भी रह चुके हैं बी आई डी सी ने उन से चाई परियोजनाओं को मंजूरी दी थी जिन में औरनियमित्ता का आरोप लगा था महराश्चों में कॉंग्रिस और अन सी पी के शासन काल के दौरान 35,000 करोड के घुटाले का आरोप लगा था और आरोप लगाने वालों में उद्धव ठाकरी भी थे लेकिन वक्त बदला तो सब कुछ बदल गया कल के घुटाले बाज आज इमांदार साबित हो गए पंजाब कॉंग्रिस में गुडबाजी तेज हो गई है मुख्यमंत्री कैप्टन अमरंदर सिंग को विपक्ष से ज्यादा अपनी पार्टी के नेताओं से खत्रा है पहले नवजोद सिंग से दूने कैप्टन के खिलाफ आवाज उठाई और अब पंजाब कॉंग्रिस के पूर्वध ध्यक्ष और रजजसभास सांसद प्रताब सिंग बाजवा ने उनके उपर हमला किया बाजवा ने कहा कि कैप्टन अमरंदर सिंग ने पंजाब के जनता के साथ धोखा किया है उन्होंने कैप्टन अमरंदर सिंग के ओपर हमला करते हुए कहा कि पंजाब में ड्रग्स एक बड़ी समस्या है और कैप्टन अमरंदर सिंग ने सरकार बनने के एक सब्ताह के भीतर नशे के अवैद कारोबार को खत्म करने की बात कही थी उन्होंने अब तक कारवाई तो नहीं की लेकिन उनके मंतरी इसे खरीदने के तरीकों पर जरूर बात कर रही है उन्होंने अमरिंदर सिंग पर निशाना साधते हुए कहा कि अमरिंदर सिंग के मुख्यमंतरी बनने के बाद से ही पार्टी में भी समस्याइं पैदा हो गई हैं कांग्रिस के विधायक उनके उपर ताना शाही का आरोप लगा रही हैं और पंजब में मंतरी उन से नाराज हैं बाजवा का ये बयान ऐसे समय में आया जब आहाम आदनी पार्टी पंजब कांग्रिस में फूट की बात कर रही है पिछले दिनों पंजाब कॉंग्रिस के 40 विधायकों के नाराज होने की खबर आई थी तब बताया जा रहा था कि कैप्टन अमरंदर सिंग के विभार से ये विधायक परेशान है इन में से चार विधायकों ने तो आरोब भी लगा दिया था कि अधिकारी उनकी बात नहीं सुनते हैं ऐसी समय में पंजाब कॉंग्रिस के पूरवध्यक्ष प्रताप सिंग बाजवा का सरकार के उपर हमला इस बात की और इशारा करता है कि कैप्टन की कुर्सी खत्रे में है पंजाब कॉंग्रिस के भीतर कभी भी बगावत हो सकती है नवजोट सिंग से दूप पहले से ही मुख्यमंतरी अमरंदर सिंग का विरोध कर रही हैं और कैप्टन के खिलाफ एक गुट बनाय हुए है अब बाजवा ने भी कैप्टन के खिलाफ बागावत का बिगुल फूंक दिया है तो कॉंग्रिस के लिए राज्य में सरकार बचाना मुश्किल दिखाई पड़ रहा है महराश्चों में गटबंदन की सरकार है लेकिन इस गटबंदन में कई पेच भसे हुए है उद्धव की ताजबोशी शिवाजी पार्क में धूम धाम से हो गई लेकिन अभी तक न डिप्टी सीम का पता है और ना ही ये साफ हो पाया है कि आखिर कितने लोग मंतरी और किसका क्या पोर्टफोलियो होगा आलम ये है कि ठाकरे अपने बेटे और भांजे से ही मंतराले का काम चला रहे हैं बीते दिनों अधिकारियों के साथ एक बैठक में उद्धव ठाकरे ने अपने भांजे को भेज दिया था जिस पर काफी बवाल हुआ था दरसल शिवसेना के साथ ये गटबंधन के सहयोगी कॉंग्रेस और न्सीपी के बीच विभागों के बटवारे को लेकर जारी खिंचतान को इसकी वजह बताया जा रहा है सूत्रों से मिली जानकारी के मताविक शिवसेना की तरफ से किसी भी विभाग की मांग नहीं है लेकिन कॉंग्रेस और न्सीपी वित, राजस्व, ग्रिह, हाउजिंग विभाग की मांग कर रहे हैं दोनों दलों में प्रमुख मंत्राले पाने के लिए होड मची हुई है देखना दिलचस्प होगा कि महराश्र के इस ड्रामे में क्याट विस्ट निकल कर सामने आता है क्योंकि 16 दिसंबर से आगामे विधान सभा का शीत सत्र शुरू हो रहा है और इसको देखते हुए पॉर्टफोलियो का बटवारा महत्वपूर्ण है क्योंकि देविंद्र फटनवीस की अगवाई वाले दमदार विपक्ष का सामना करने के लिए मंत्रियों को तयार रहना होगा विरुरेपोर्ट न्यूज ओफ इंडिया